हेलो, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। एक बार फिर से आप सबका स्वागत है wifistudy studios पे, which is a part of Unacademy. तो सुबह के पाँच बजते हैं जैसे ही वैसे ही आप लोगों का क्विज का सेशन शुरू होता है और साढ़े पाँच बजे आपका मैपिंग का सेक्शन होता है। इस क्लास को देखना मत भूला करो, हर दिन मैं आपको ये चीज़ कहती हूँ। इसके अलावा सुबह सात बजे एक घंटे का आपका लाइव current affairs का क्लास होता है, जहाँ पे आपको हर दिन जुड़ना होता है। ये पूरा जो शेड्यूल है, बस यहाँ पे चैनल के नाम याद रखा करो, चैनल के नाम पता होना ज़रूरी है। और हर सैटरडे, एवरी सैटरडे साढ़े नौ बजे वाईफाई मेन चैनल जो है, जहाँ पे आपको सिर्फ wifistudy लिखते हो ना, चैनल आता है, तो wifistudy पे हर सैटरडे को साढ़े नौ बजे एक क्लास होता है। और आज जो भाई क्लास होने जा रहा है ना, सैटरडे है ना, तो सैटरडे को जो क्लास होने जा रहा है वो आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट क्लास मिलने वाला है। उसमें हम लोग कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जितने भी अमेंडमेंट्स हुए हैं, जितने इंपॉर्टेंट हैं, उन सबके पूरे के पूरे आपको प्रॉपर एक क्लास मिलेगा। तो उसको अटेंड करना मत भूलना। अभी सुबह साढ़े नौ बजे ये क्लास होने जा रहा है on the main channel, wifi के मेन चैनल पे, ठीक है। चलिए अब शुरुआत करते हैं यहाँ पे सवालों का सिलसिला। जल्दी से लिंक को कॉपी करके शेयर कर दो पहले, है ना। देखो, और ये जो पूरा सेशन होता है ना, मेरे सवाल आप लोगों के जवाब होते हैं। अब इसके अलावा आप पूछोगे मैम अनअकैडमी पे आज कौन सा वाला फ्री क्लास है, तो इसके बारे में अभी हम आपको बता देंगे, आप उस क्लास को ज्वाइन कर सकते हो। देखो पहला सवाल यहाँ पे क्या है, आपको बताना है कि एफ आर ए जो लिखा है इसमें एफ का फुल फॉर्म क्या होता है, यानी कि एफ स्टैंड्स फॉर। पहले तो आप लोग मुझे ये बताओ कि ये एफ आर ए एक्चुअल में है क्या, पहले ये बताओ। और इसका जो एफ है उसका मतलब होता है फॉरवर्ड। अब तो बता दो, मैं नहीं बता रही हूँ, यहाँ पे लोग बताएंगे। दूसरा सवाल देखो क्या है, when is world theatre day is observe, यानी कि ये जो दिन है ये किस दिन मनाया जाता है, तो ये ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ मार्च को सेलिब्रेट किया जाता है। जब भी कोई डे आता है, अगर सपोज उसमें कोई थीम आती है तो थीम आपको याद रखनी है, लेकिन अगर किसी की थीम बहुत ज़्यादा बड़ी है, फॉर एग्जाम्पल देखो अभी क्या हुआ, टेलीकम्युनिकेशन डे सेलिब्रेट हुआ है ना, तो इसकी थीम में सत्रह तारीख को, तो इसकी थीम में एस डी जी लिखा था, that means S D G आया है ना, तो ये अपने आप में क्या हो गया, इंपॉर्टेंट हो गया। अगला देखिए यहाँ पे हेडक्वार्टर ऑफ पेटीएम, पेटीएम का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, पेटीएम का हेडक्वार्टर आपको मिलेगा कहाँ पर, ये नोएडा के अंदर यूपी में लोकेटेड है, ठीक है ना, नोएडा के अंदर यूपी में लोकेटेड है, इसको करेक्ट कर लेना, ये आपका नोएडा में लोकेटेड है, ठीक है। अच्छा, अब पेटीएम के अंदर अभी रिसेंटली एक अपॉइंटमेंट हुआ था, जरा आप मुझे सिर्फ नाम बता दीजिए कि अभी हाल ही में किसका अपॉइंटमेंट पेटीएम के अंदर किया गया था। क्वेश्चन नंबर फोर पे आओ, India's first Mahatma Gandhi convention centre inaugurated in which country. सवाल में पूछा जा रहा है कि महात्मा गांधी जी के नाम पे अभी हाल ही में कौन सा ऐसा देश है जहां पे सबसे पहला एक कन्वेंशन बनाया गया, फिर कन्वेंशनल सेंटर बनाया गया है, तो आंसर यहाँ पे हो जाएगा नाइजीरिया। बिल्कुल वैसे ही है जैसे कि इसराइल के अंदर रविन्द्रनाथ टैगोर जी के नाम पे एक टैगोर स्ट्रीट की शुरुआत करी गई ना, बिल्कुल उसी तरीके से आपको ये भी देखने को मिल रहा है। अगला देखो यहाँ पे, ministry of steel launched service scheme and portal for which organisation. तो देखो मिनिस्ट्री ऑफ स्टील आया है ना, अब आप पहले मुझे ये बताओगे इंडिया के अंदर अभी स्टील के किसी डिपार्टमेंट में कोई एक अपॉइंटमेंट हुआ है, हुआ है ना, अभी दो दिन पहले मैंने आपको पढ़ाया था। मुझे जल्दी से कमेंट सेक्शन में उनका नाम बताओ कि अभी रिसेंटली किसका अपॉइंटमेंट हुआ है। अब ये जो लॉन्च किया गया है तो ये सेल के द्वारा लॉन्च किया गया है, जैसे सेल हो गया आपका, या इसके अलावा आप लोग देखते हैं यहाँ पे जैसे कि आपका एच ए एल हो गया, या फिर ऑयल कंपनी हो गई, इंडियन ऑयल कंपनी हो गई, तो इन सब के बारे में थोड़ा थोड़ा सा बेसिक पता होना चाहिए। अगला देखो, when is the national mathematics day is celebrated, तो ये दिन कब मनाया जाता है? 22 दिसंबर को सेलिब्रेट होता है। अच्छा, अब आप सोचोगे कि मैम इस वाले क्लास में आप ज़्यादा डिटेल में क्यों नहीं बताते हो, दिमाग में आता होगा ना। तो बेटा ये जो है ना, ये आपका स्टैटिक है, ये पूरा का पूरा एक क्विज होता है जो यहाँ पे हम लोग रिविजन करते हैं। पूरी कहानी तो हम ऑलरेडी आपको हर दिन बताते हैं सात से आठ बजे के क्लास में, उसका रिविजन भी तो कहीं होना चाहिए ना। तो ये जो सेक्शन है ये उसका रिविजन है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे आओ, यहाँ पे चैट बॉक्स। अभी हाल ही में क्या हुआ है कि आपको बताना है कि कौन सी ऐसी कंपनी है जिसने अभी एक नया इनिशिएटिव लॉन्च किया है जिसका नाम है चैट बॉक्स। अब उस कंपनी का नाम यहाँ पे क्या हो जाएगा, बिरला एस्टेट इस कंपनी का नाम है। बिल्कुल देखो वैसे ही है, जब हम किसी कंपनी पूछेंगे ना तो आजकल फेसबुक बड़ा चर्चा में चल रहा है। फेसबुक यानी कि मार्क जुकरबर्ग। अब इनके द्वारा क्या हुआ है, कुछ स्टेक्स जो है या फिर हम कह सकते हैं कि कुछ शेयर्स जो हैं वो यहाँ पे रिलायंस के, यानी कि रिलायंस के जो शेयर्स हैं वो फेसबुक ने खरीदे। उसके बाद आप लोगों को अगर ध्यान आ रहा हो तो यहाँ पे सिल्वर नाम की भी एक कंपनी थी, उसने भी कुछ शेयर्स खरीदे। तो आजकल वो कंपनीज जो किसी दूसरी कंट्री में जाके शेयर्स वगैरह खरीद रही हैं, स्टेक होल्डर्स अगर वो बन रहे हैं तो उनके नाम याद रखना, ठीक है ना, एग्जाम में पूछ सकते हैं आपसे। अगला सवाल, what is the currency of Lithuania? तो पहले तो ये बता दो लुथेनिया है कहाँ पे, चलो खैर करेंसी देख के पता चल गया। अच्छा कैपिटल बता दो, चलो कैपिटल मैं नहीं बता रही, लुथेनिया बता दो। और लेसोथो के अंदर अभी देखो अपॉइंटमेंट हुआ है ना, वहाँ पे पीएम बनाए गए ना नए वाले, पुराने वाले का यहाँ पे अभी इस्तीफा मांग लिया गया था क्योंकि उन्होंने अपनी वाइफ का मर्डर किया था, उनके ऊपर चार्जेस थे। तो ज़रा मुझे लेसोथो की भी कैपिटल करेंसी बता दो और इसकी भी आप मुझे क्या बता दो, कैपिटल बता दो। अगला सवाल देखो, who has received S E B R women excellence award 2020? तो अभी हाल ही में इस अवार्ड से किसको सम्मानित किया गया है, तो नीति कुमार जी को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अगला है यहाँ पे हु वॉज री इलेक्टेड, यानी कि पहले भी थे और अब इनका सिर्फ क्या हुआ है, एक्सटेंशन किया गया है। तो re elected as rolling federation of India, rolling federation of India के अध्यक्ष, आ, इंडिया के अंदर अध्यक्ष रूप में किसको रीअपॉइंट किया गया है, तो राजलक्ष्मी सिंह दियो जी को रीअपॉइंट किया गया। देखो बिल्कुल वैसे ही है जैसे अभी आईसीसी के अंदर देखो ना, तो मैं नहीं बता रही, तुम लोग बताओगे। <laughs> आईसीसी के अंदर जो यहाँ के चेयरपर्सन है उनका जो टेन्योर है उसको एक्सटेंड किया गया है, जून के जून तक के लिए एक्सटेंशन किया गया है ना। तो आप ज़रा पहले तो मुझे उनका नाम बता दो जिनका यहाँ पे जो टेन्योर है वो एक्सटेंड किया गया। जल्दी आंसर करके बताओ कमेंट सेक्शन में। अगला सवाल, Who has clinched a gold medal in 57 kgs men at Asia Wrestling Championship? तो एशिया रेसलिंग चैंपियनशिप जो ऑर्गेनाइज करी जाती है उसमें गोल्ड मेडल अभी हाल ही में किसने जीता है 57 केजीज की कैटेगरी के अंदर? मेन का पूछा गया है तो रवि कुमार दहिया जी ने जीता है। अच्छा मुझे एक चीज़ बताना, चलो मैं ही बता देती हूँ। अभी कुछ टाइम पहले एक्चुअली एक पूरी लिस्ट आई थी जिसमें जो पुनिया जी है ना, बजरंग पुनिया, उनकी रैंकिंग जो रही है ना वो सेकेंड रैंकिंग रही है। तो ये याद रख लेना, सपोज अगर सवाल बना तो एटलीस्ट आंसर पता होना चाहिए। अगला सवाल, नेशनल वैक्सीनेशन डे किस दिन मनाया जाता है? तो नेशनल वैक्सीनेशन वैक्सीनेशन डे मनाया जाता है 16 मार्च को। अच्छा एक चीज़ और याद रखना, वैक्सीनेशन के लिए इंडिया के अंदर कौन सी स्कीम चलाई जाती है? तो इंद्रधनुष नाम की जो स्कीम है वो चलाई जाती है। और इंद्रधनुष नाम की एक एक्सरसाइज भी है जो इंडिया और यूके के बीच में परफॉर्म करी जाती है। अभी हाल ही में इसको यूपी के अंदर परफॉर्म किया गया था। अगला सवाल, माधव नेशनल पार्क भारत के कौन से राज्य में है? सिंपल क्वेश्चन है, एमपी के अंदर है। कान्हा हो गया, पेंच, पन्ना, माधव और आपका फॉसिल। ये कुछ बेसिक वाले हैं जो आपके टिप्स पे बिल्कुल होने चाहिए, बिल्कुल अच्छे से याद होने चाहिए। अगला सवाल देखो, which was the focal country at forty fourth international Kolkata book fair. अभी जो फोर्टी फोर्थ एडिशन हुआ था ना इंटरनेशनल कोलकाता बुक फेयर का, उसमें फोकस्ड कंट्री कौन सी रही थी? फोकल कंट्री बोल लो या फिर फोकस्ड कंट्री बोल लो, ये कंट्री कौन सी रही यहाँ पे? वैसे मैंने आपको ये चीज़ पढ़ाई हुई है तो आंसर यहाँ पे रशिया हो जाएगा। ये मैंने आपको तब पढ़ाया था जब यहाँ पे इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल हुआ था कोलकाता वाला, है ना, कोलकाता कोलकाता वाला, उसमें जो फोकस कंट्री रही थी दैट वाज जर्मनी। और जो गोवा के अंदर आपका इंटरनेशनल लेवल पर जो होता है ना फिल्म प्रोग्राम जो होते हैं, वहां पर जो फोकस कंट्री रही थी वो थी रशिया। और अभी देखो रशिया और क्यों न्यूज़ में, क्योंकि यहाँ पे एससीओ भी होगी और ब्रिक्स का जो सम्मेलन होगा वो भी यहाँ पे आयोजित किया जाएगा, तो इसकी वजह से ऑलरेडी यहाँ पे रशिया न्यूज़ में। अच्छा एक चीज़ और, एक चीज़ और मुझे ये बताना कि तमिलनाडु के अंदर कौन सा न्यूक्लियर पावर स्टेशन बना हुआ है जो कि रशिया ने डेवलप किया है। ये सवाल मैंने इसलिए पूछा क्योंकि उसके अंदर अभी कुछ प्रॉब्लम आ गई है और रशिया की जो एक टीम है वो उसको सही करने के लिए यहाँ पर आई हुई है। तो मुझे कमेंट सेक्शन में बस आंसर बता दो। अगला सवाल, Machkund hydro electricity power plant जो है वो कहाँ पर लोकेटेड है? एक सवाल तो मैंने पूछ ही लिया, अब आप मुझे ये भी बता दो। तो ये आपके दो स्टेट के लिए काम करता है, आंध्रा और उड़ीसा, ठीक है, याद रख लीजिएगा इसको यहाँ पे। तो टोटल मैंने 15 क्वेश्चंस यहाँ पे डिस्कस किया आपके साथ। आपको क्या करना है, इनको अच्छे से रट्टा मार लो, यहाँ पे आपको लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, कुछ भी नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ आपके दिमाग तक ये जाने चाहिए, ठीक है। अब देखो मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला था ना जीएस का फाउंडेशन बैच, तो ये फाउंडेशन बैच आपका अनअकैडमी पे शुरू हो गया है। सबसे पहला जो सब्जेक्ट इसमें हम पढ़ा रहे हैं दैट इज ज्योग्राफी. इसके बाद हम लोग इकोनॉमिक्स, हिस्ट्री, पॉलिटी, ये सारे के सारे सब्जेक्ट कवर करेंगे। करना क्या है, अनअकैडमी का ऐप डाउनलोड करो, गोल सेलेक्ट करिएगा एसएससी और वहाँ पे आपको ये कोर्स मिल जाएगा। जब आप इस कोर्स को अवेल करोगे तो एक साल का होगा, 5400 में आपको ये बैच मिलेगा। जब आप कोड, रेफरल कोड यूज़ करोगे कृति 10, तभी तो 10% का ऑफ मिलेगा। इसके अलावा आप किसी और बैच को भी अवेल करना चाहते हो तो भी आप कर सकते हो और तब भी आप इस कोड का यूज़ कर सकते हो, ठीक है। अब आप बोलोगे मैम सिर्फ जीएस के लिए इतना अमाउंट, नो बेटा ना, ऐसा नहीं है। इसमें मैथ्स, इंग्लिश और रीजनिंग जो है वो भी आपको कॉम्प्लीमेंट्री बेसिस पे मिल रही है, ठीक है। तो ये तो हो गया सेशन की बात। अब सैटरडे मैंने आपको बता ही दिया है कि अभी 9:30 बजे मेन चैनल पे क्लास होगी और आज सैटरडे को ही जो आपके लिए रात में आज क्लास होने वाली है, स्पेशल क्लास होने वाली है, वो आपको मिलेगी रात में नौ से दस बजे, जहाँ पे हम लोग यूपीएससी स्ट्रैटेजी 2021 पूरा डिस्कस करने वाले हैं कि how the things will be there. तो इन सब चीज़ों को हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलो मिलते हैं आप लोगों से अभी सात बजे के क्लास में, सात बजे लाइव current affairs, उसके बाद मुलाकात होगी साढ़े नौ बजे। Till then bye bye and take care.